अगर अच्छे नहीं भी हैं तो आज की मेरी इस वीडियो को देखने और सुनने के बाद बहुत अच्छे होने वाले हैं ये वीडियो आपकी जिंदिकी में चार चांद लगा देगा आपकी खुबसूरती में चार चांद लगा देगा आपके confidence को boost अप कर देगा क्योंकि आज मैं आप लोगों के लिए ऐसी remedy लेकर आई हूँ जो आपके रुके होए वजन को कम कर देगी आपके बड़े होए fat को reduce करेगी आपके शरीर में जहां जहां fat है अगर आपके बाजों बहुत हेवी हैं आपकी टांगे बहुत हेवी हैं आपके bulges बहुत जादा निकल रहे हैं पेट बहुत जादा है lower tummy बहुत जादा है सब कुछ इससे reduce होने वाला है जी हां वो भी सिरफ एक महीने में एक महीने का समय आपको रोजाना regular इसको देना है, पीना है कैसे बनाना है, जान लेते हैं लेकिन उससे पहले एक और good news है जो ladies, delivery के बाद अपने tummy को, अपने लटके होई पेट को अंदर करना चाहती है वो भी इसे पी कर अपने लटके होई पेट को tone कर सकती है और अपने confidence को boost कर सकती है in fact, अगर आपको कोई diabetes है आपको कोई PCOD की समस्या है thyroid है, तो भी आप इस remedy को intake करके अपने fat को reduce कर सकते हैं यह आपके fat को एकदब mom की तरह पिगला देगी और आपको proper body shape में ले आईगी तो देरी किस बात की? उससे पहले अपना homework तो कर दो यार homework यह है कि चानल को सब्सक्राइब और वीडियो को जम कर share कर देना no cheating, cheating नहीं जम कर share कर देना पूरा वीडियो सुनने और देखने के बाद, उसके बाद जो bell icon होता है न, उसको प्रेस करते time all notification पर click करें ताकि जब भी मैं आपके लिए कुछ नया और बढ़िया सा ले कर आँ, तो टन आपके फोन पे घंटी बच जाए तो ऐसे ही खुब सरा प्यार देते रहें और फटा फट चलते हैं वीडियो की तरफ इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या लिना है तेजबता तेजबता हमारे शरी में जहां भी फैट जो स्टोर हो चुका है उसको कट करता है आपके metabolism rate को high करता है क्योंकि इसमें होता है copper, potassium, calcium, magnesium, selenium, iron यह आपके जितनी भी शरी में यह सारी कमिया है उनको पूरा करता है साथ में अगर आपको bones में बहुत ज़दा pain रहता है आपके skin बहुत dull हो गई है तो आप notice करेंगे कि अगर आप यह वाला water पीएंगे यह remedy पीएंगे तो इससे आपके skin भी बहुत glowing हो जाएगी in fact यह आपके बालों के लिए भी बहुत अच्छा होता है तो तेश पत्ते की आप दो पतियां इतने size की आप ले लीजे इसको क्या करना है आपने दो ग्लास पानी में इसको डाल देना है उसके बाद हमारा दूसरा ingredient है दालचीनी दालचीनी क्या करता है आपके fat cell को तोड़ता है आपके metabolism को high करता है आपके पेट में अगर बहुत ज़्यादा curves SET यह सारी समस्याइं अगर रहती है तो आपने छोटी सी स्टिक दालचीनी की लेनी है इससे जादा नहीं आपको quantity से जादा किसी भी चीज की नहीं बढ़ानी है और कम भी नहीं करनी है छोटी सी स्टिक जितनी मैंने ली है इतनी छोटी सी स्टिक आप दालचीनी की ले लीजे तीसरा ingredient है इलाईजी, इलाईजी हमें क्यों इस्तमाल कर रहे हैं, क्योंकि इलाईजी आपके शरी में blood circulation को fast करती है और आपकी जो पुरानी से पुरानी curves है, उसकी समस्य को खतम करती है अगर आपको पेट फूलना, खटी डिका रहे और जिसका metabolism अगर fast होता है तो वैसे भी अगर आप कुछ खाएंगे वो आपके fat में convert हो ही नहीं पाएगा तो इसमें जितने भी ingredient में add कर रहे हूँ वो सारे आपके metabolism rate को high करते हैं और अगर आपका metabolism rate high हो गया तो आपका fat बढ़ ही नहीं सकता इसका मतलब यह नहीं कि आप कोई भी junk food या sugar intake करना start कर दें इसके साथ हम इसमें add करेंगे अपना last ingredient दो चमच जीरा जीरा क्या करता है आपके शरीर में जितनी भी gas बनती है, acidity बनती है उसकी problem को खतम करता है खटी डिकारों के समझ से खतम करता है आपके पाच्चन तंत्र को दुरूस करके आपके metabolism rate को high करता है और साथ में अगर आपके शरीर में खून की कमी है ना तो उसको भी बहुत अच्छे तरीके से दूर करता है तो जीरा आपके लिए बहुत फाइदे मन्द है, यह remedy अगर आप प्रॉपर तरीके से जैसे मैं बताने वाली हो पीएंगे तो आप देखेंगे कि एक महीने में आपका इतना जादा वजन कम होना शुरू हो गया कि आप खुद देखकर हैरान रहे जाएंगी लेकिन regular follow करना है 15 मिनट तक उसको उबलने दीजे जिससे उसका सारा असर उस पानी में आ जाएगा उबलने के लिए आपने गैस का जो flame है वो लो रखना है ताकि धीर धीरे कड़ कड़ कर उसका असर पानी में आ जाए उसको आप कांच के जार में स्टोर कर लीजे और आपको इस पानी को तीन बार पीना है एक तो सुभा खाली पेट दूसरा आपको खाना खाने के लिए लंच के एक घंटे बाद और ऐसे ही डिनर के एक घंटे बाद और सोने से आदा घंटा पहले अगर आप रोजाना इसको तीन बार इंटेक करते हैं तो आप अपने गिरते होई बजन को खुद बहुत जल्दी नोटेस कर पाएंगे इनफाक दूसरों लोग भी नोटेस करने लगेंगे कि आपका इद्धम से फैर्ट जो था वो कहां जाता जा रहा है वो भी बिल्कुल नाच्रल तरीके से ठीक है और अगर आपका बच्चा 15 साल का हो चुका है तो अगर उसके शरीर में बहुत ज़दा फैट है उसका मेटाबोलिजम रेट बहुत लो है तो भी आप उसको ये ड्रिंक दे सकते हैं कोई वहांफुल नहीं है लड़का लड़की कोई भी इस ड्रिंक को इंटेक करके अपने वजन को कंट्रोल कर सकता है लेकिन अब बात आजाती है जो इसमें इंग्रीडियंट हमने मिलाए हैं वो भी आपके वेस्ट विल्कुल नहीं जाएंगे जो तेज पता है दालचीनी है जीरा है आप इन सबको जबी भी कोई सबजी या आप दाल बना रहे हैं उसमें चौक लगा रहे हैं तो उसमें आप इसको यूज कर सकते हैं तो आपका वो इंग्रीडियंट वेस्ट भी नहीं जाएगा और यूटिलाइज भी हो जाएगा और मैं आपसे ये कहूंगी कि अगर आप जो आपका इंग्रीडियंट बज गया है उसको आप नेक्स डे दुबारा से उबाल कर दो बार इस पानी को पी सकते हैं क्योंकि इस इंग्रीडियंट में इतना कुछ रह जाएगा जो अगले दिन भी आपके पानी में पूरा असर दे जाएगा और उसके बाद आप इसको किसी भी फ्लेवर के लिए डाल या सबजी में इस्तमाल कर सकते हैं तो आपको दो दिन का एक साथ नहीं बनाना बलकि पूरे दिन का एक बारी बनाना है और अगले दिन दुबारा से फ्रेश बनाना है इस बात का ध्यान रखेगा तो आपके अंदर क्या क्या changes आए, please comment करिएगा, ऐसी हमेशा कुछ नया और भैतर लाती रहोंगी, आपके जिंदकी को और खुशनुमा बनाती रहोंगी Love you all, Bye, Take Care and Stay Healthy